सो हे व्हाट्सअप गाइस, कैसा आप सभी लोग। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं Poco M4 Pro device के बारे में और इसके लिए फाइनली इंडिया में MIUI 13 का जो update है ना वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और इस update के अंदर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा जो अमेजिंग फीचर है वो यहाँ पर Xiaomi की तरफ से और पोको की तरफ से यहाँ पर ऐड किए गए हैं। सो अगर आप लोग इंडिया में Poco M4 Pro device यहाँ पर यूज करते हो सो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो आप लोगों के लिए काफी ज्यादा यहाँ पर इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस update के अंदर आपको बहुत सारे जो अमेजिंग फीचर है वो देखने को मिलते हैं और सभी के बारे में आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं। सो वीडियो अगर आप लोगों को ये पसंद आ रही है, वीडियो को अभी तक भी यहाँ पर लाइक नहीं किया है सो वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो का जो लाइक टारगेट है वो है 200 लाइक का। सो देखते हैं आप लोग कितना जल्दी इसको यहाँ पर कंप्लीट कर पाते हो। और चैनल पे अगर आप लोग पहली बार यहाँ पर विजिट कर रहे हो तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना ताकि आगे फ्यूचर में और कोई इंपॉर्टेंट update है ना वो यहाँ पर आएगा। MIUI 13.5 का भी update आएगा Poco M4 Pro 5G device के अंदर। सो उसके रिगार्डिंग भी आपको वीडियो यहीं पे देखने को मिल जाएगी। और यार आज तो update यहाँ पर रिलीज हुआ है, इस बात पे आप लोग चैनल को तो सब्सक्राइब यहाँ पर कर ही सकते हो। अब दोस्तों मैं आप लोगों से बात कर लेता हूँ फर्स्ट फीचर के बारे के बारे में या फिर आप लोग कह सकते हो फर्स्ट चेंज के बारे में, जो कि आप लोगों को आफ्टर MIUI 13 update करने के बाद में यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो गैलरी एप्लीकेशन है, उसको अगर आप लोग यहाँ पर ओपन करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को दो नए ऑप्शन है वो देखने को मिलेंगे। फर्स्ट तो है यहाँ पर ऑल और सेकंड है कैमरा। अगर आप लोग कैमरे वाले पर प्रेस कर दोगे सो जितनी भी फोटो और वीडियो आपकी कैमरे से यहाँ पर क्लिक की जाएगी सो वो सारे आप लोगों को यहाँ पर फोटोज है वो देखने को मिलेगी। और अगर आप लोग यहाँ पर ऑल पर प्रेस कर दोगे तो टेलीग्राम यहाँ पर जितनी भी आपके डिवाइस के अंदर आप लोगों को यहाँ पर फोटोज देखने को मिलती है वो सारे आप लोगों को यहाँ पर फोटोज है वो यहाँ पर ऑल पे भी देखने को मिल जाएगी। अगर आप लोग जाते हो एल्बम के अंदर सो एल्बम के अंदर जाने के बाद में नीचे की तरफ अगर आप लोग स्वाइप करते हो सो आप लोगों को ट्रेस बिन, क्लीनर और ट्रेस के तीन नए ऑप्शन है, ब्रांड न्यू ऑप्शन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। आप ट्रेस बिन कह सकते हो आप लोग यहाँ पर जो भी फोटोज को डिलीट करोगे वो आपको यहीं पे देखने को मिलेगी। और इस ऑप्शन का पता नहीं है, अगर आप लोग इस फोल्डर को डिलीट करोगे सो मे बी वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। और क्लीनर का भी जो ऑप्शन है ना वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और इसकी एनिमेशन है वो यहाँ पर कुछ इस तरीके की आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिलती है एनिमेशन MIUI 13 के update की। अगर आप लोग जाते हो पोर्ट्रेट वाले ऑप्शन के अंदर सो जैसे आप लोग इसमें पर प्रेस करोगे आपके डिवाइस के अंदर जितने भी जो फोटोज है ना जो कि यहाँ पर पोर्ट्रेट इफेक्ट से यहाँ पर क्लिक की गई है वो सारे ऑप्शन है ना वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सो ये भी एक अच्छी बात है। और यहाँ पर दोस्तों आप लोग।
आप लोगों को एक और चेंज है ना वो मिलता है जीआईएफ का, मतलब कि आपके डिवाइस के अंदर जो भी जीआईएफ है वो आप लोगों को सारा कुछ यहीं पे देखने को मिल जाएगा। सो ये एक छोटा सा आप लोगों को चेंज है वो देखने को मिलता है गैलरी एप्लीकेशन के अंदर। और अगर आप लोग जाते हो, कोई भी मान लो आप लोगों ने एक फोटो है ना उसको सेलेक्ट कर लिया है और एडिट वाले ऑप्शन पे अगर आप लोग यहाँ पर जाते हो, सो एआई के अंदर जाने के बाद में स्काई का आप लोगों को एक नया ऑप्शन है वो मिलता है। अब मैं इसको आप लोगों को प्रैक्टिकल करके यहाँ पर दिखा देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर ये वर्क करता है। सो कोई भी मेरी मैंने एक फोटो है ना उसको यहाँ पर चूज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हो मैंने एक फोटो है ना वो अपने डिवाइस के अंदर यहाँ पर ऐड कर लिए। सो मेरी ये एक फोटो है, ग्रुप फोटो है, सो इसको एक बार एडिट कर लेते हैं। सो एडिट वाले ऑप्शन के अंदर जाना है और एआई पे आप लोगों को प्रेस करना है, स्काई के अंदर आप लोगों को चले आना है। सो क्लियर स्काई का एक नया ऑप्शन है वो आपको मिल जाता है। पहले तो यहाँ पर ये डाउनलोड होगा क्योंकि नया फीचर है ना वो यहाँ पर Xiaomi की तरफ से और पोको की तरफ से यहाँ पर ऐड किया गया है। अब क्लियर स्काई है वो आप लोग देख सकते हो, ऊपर की तरफ आप लोगों को जो स्काई देखने को मिलता है ना वो क्लियर हो चुका है। पहले कुछ इस तरीके का था और अब आप लोगों को यहाँ पर कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। और भी आप लोगों को कई तरीके के जो फिल्टर है ना वो मिलते हैं। अब ये आप लोगों को पहले भी यहाँ पर देखने को मिल गए थे, सो इनके बारे में मैं आपको ज्यादा यहाँ पर नहीं बताऊंगा। ओनली एक नया फिल्टर है वो ऐड हुआ है एआई के अंदर। सो ये मैंने आप लोगों को बता दिया है। और जैसे आप लोग इसको यहाँ पर सेव करोगे, सेव करने के बाद में थोड़ी क्लियरिटी है ना वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर ये सेव हो रहा है और चार से पांच सेकंड का टाइम है ना वो इसको यहाँ पर लगने वाला है। तो गाइज यहाँ पर ये सेव हो चुका है और अब आप लोग देख सकते हो आप लोगों को यहाँ पर जो ये स्काई देखने को मिलता है ना वो आप लोगों को यहाँ पर चेंज देखने को मिल जाता है। सो इसी तरीके का आप लोगों को एक चेंज है ना वो देखने को मिलता है आपकी गैलरी एप्लीकेशन के अंदर। अब वापस से आप लोगों को कोई भी एक फोटो है ना उसको चूज कर लेना है, जाना है थ्री डॉट के ऊपर और जाना है यहाँ पर प्रोटेक्टिव वाटर मार्क के अंदर। यहाँ पर आप लोग कोई भी टेक्स्ट है ना वो लिख सकते हो। सो यहाँ पर लिखा हुआ ऑटोमेटिकली आ चुका है do not copy, तो इसको मैंने यहाँ पर सेव कर दिया है। अब सेव करने के बाद में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो ये सेव हो चुका है। और ये do not copy का जो टेक्स्ट है ना वो छोटा छोटा आप लोगों को आपकी फोटो है ना सभी के अंदर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके का जो लेआउट है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। मतलब कि कोई भी आपका जो पर्सनल डॉक्यूमेंट है ना उसको कॉपी नहीं कर सकता है अगर आप लोग उसमें यहाँ पर कुछ इस तरीके के छोटे छोटे वाटर मार्क है ना वो यहाँ पर सेट कर देते हो। सो ये सारे आप लोगों को गैलरी के फीचर है ना वो देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं सेटिंग एप्लीकेशन के अंदर कौन कौन से फीचर हैं। तो सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है क्योंकि यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन है ना वो पहले ही देखने को मिल जाती है। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज मैंने आप लोगों के साथ में जो लिंक है ना वो यहाँ पर पहले ही शेयर कर दिया है अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर। सो अगर आप लोग मैनुअली यहाँ पर अपडेट करना चाहते हो सो आप लोगों को लिंक करना वो यहीं पे देखने को मिल जाएगी। आप लोग डायरेक्टली इसको यहाँ पर अपडेट कर सकते हो। अगर आप लोगों को ये कमाल का प्रीमियम क्वालिटी का वॉलपेपर है जो कि यहाँ पर पसंद है, आप लोग भी अपने डिवाइस अंदर सेट करना चाहते हो सो आप लोगों को टेलीग्राम पे जाके सर्च करना है सहेज वॉलपेपर। आप लोगों को मेरा ये वाला टेलीग्राम चैनल है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको कई तरीके के जो वॉलपेपर है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे।
और यहाँ पर स्मार्ट स्पेशल फीचर को ओपन करना है और साइड बार का एक नया ऑप्शन है वो आ चुका है। अब इसका नेम है ना वो यहाँ पर चेंज हो चुका है, बाकी ये फीचर है ना वो पहले भी यहाँ पर एग्जिस्ट करता था। अब इस तरह से स्वाइप करने के बाद में बहुत सारी एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। कोई भी एक नई एप्लीकेशन है उसको आप लोग यहाँ पर ओपन कर सकते हो वन क्लिक के अंदर ही, और इसको आप लोग क्लोज भी कर सकते हो। यहाँ पर ये बहुत ही ज्यादा ईजी है और इसकी पोजिशन है वो आप लोग चेंज चेंज कर सकते हो लेफ्ट राइट। गेम में आप लोग इसको ऐड कर सकते हो गेम टर्बो के अंदर। और जो वीडियो ऐप है, मान लो यहाँ पर गैलरी को मैंने ओपन कर लिया, गैलरी को नहीं सॉरी यूट्यूब को ओपन करना है, तो इस तरह से स्वाइप करने के बाद में नया तरीके का आप लोगों को वीडियो टूल बॉक्स का जो ऑप्शन है ना वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो ये सारी आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग है ना वो देखने को मिलती है वीडियो टूल बॉक्स के अंदर। और यहाँ से भी यहाँ से भी आप लोग कोई भी एप्लीकेशन है उसको ओपन कर सकते हो, जैसे कि टेलीग्राम को मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया। अब इसको एक बार यहाँ पर क्लोज कर देते हैं और टेलीग्राम को ओपन करके ही मैं आप लोगों को दिखा देता हूं कि आपको क्या नया देखने को मिलता है। तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हो Redmi Note 11 S 4G और ये सेम डिवाइस है Poco M4 Pro 4G। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आप लोगों को यहाँ पर जो मैंने OTA अप्लाई की जो लिंक है ना वो शेयर कर दी है। सो अगर आपके डिवाइस के अंदर ये वाला अपडेट है ना वो यहाँ पर रन कर रहा है, सो आप लोग इसको यहाँ पर मैनुअली अपने डिवाइस के अंदर यहाँ पर अपडेट कर सकते हो। सो गाइज आज की वीडियो में आप लोगों के साथ में इतनी इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करनी थी। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी सो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको आपको सब्सक्राइब कर लेना है, साथ में बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लेना। सो मैं मिलता आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।